नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन की फसल में पीलापन के बारे में। पीलापन को आप बहुत ही कम खर्चे में कैसे दूर कर सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ में बात करेंगे। इसके लिए किसान भाइयों, आप इस वीडियो को अंत तक देखें, साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर जरूर करें। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे स्क्रीन पर एक सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसान भाइयों, बात करते हैं लहसुन के बारे में। तो इस बार जो है अन्य सालों के मुकाबले लहसुन की फसल में काफ़ी ज़्यादा पीलापन देखने को मिल रहा है। इस बार ऊटी लहसुन में भी पीलापन की समस्या देखने को मिल रही है। आमतौर पर ऊटी लहसुन में जो है पीलापन की समस्या देखने को नहीं मिलती है, लेकिन इस बार जो है ऊटी लहसुन में भी पीलापन की समस्या देखने को मिल रही है। ऊटी लहसुन में पीलापन आ रहा है तो स्वाभाविक है अन्य वेराइटियों में भी पीलापन आ ही रहा है। तो ऐसे में पीलापन की समस्या को लेकर किसान भाई काफ़ी ज़्यादा चिंतित भी हैं और बहुत सारे खादों का उपयोग भी कर चुके हैं। तो देखिए किसान भाइयों, अगर आपकी लहसुन की फसल में पीलापन दूर नहीं हो रहा है तो आप वीडियो को ज़रूर देखें। इसके अंदर हम एक बहुत ही शानदार फॉर्मूला बताने वाले हैं जिसके माध्यम से आप पीलापन को दूर कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें अगर लहसुन के बारे में तो अगर आपकी लहसुन 50 से 60 दिनों की हो चुकी है, 70 दिन की हो चुकी है और उसके अंदर पीलापन आ रहा है तो आप अपनी लहसुन की फसल में एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर सकते हैं। एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस मार्केट में आपको लगभग डेढ़ सौ से दो सौ रुपये पर के जी के आसपास मिल जाएगा। इसको आप एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर दीजिए। इसके अंदर किसान भाइयों तेरह परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा है और पैंतालीस परसेंट पोटास की मात्रा है, यानी कि आपकी फसल में पीलापन तो दूर होगा ही होगा, साथ ही फसल में पोटास की पूर्ति भी हो जाएगी तो पौधा मजबूत भी बनेगा और जो कंद बनने वाला होगा उस कंद को बनने में आसानी होगी। तो आप एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर दीजिए। इसके अलावा अगर आपकी लहसुन की फसल में बीमारी आ रही है, जैसे कि थ्रिप्स, फंगस या फिर किसी प्रकार का बैक्टीरिया लग रहा है, जड़ों में कीड़ा लग रहा है, तो फिर उसके लिए आपको ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि जो बीमारियां आती है, गंभीर बीमारियां आती है, उनके लिए हमें दवाएं भी फिर अच्छी डालनी पड़ती हैं, सिस्टमेटिक दवाएं डालनी पड़ती हैं। तो अगर आपकी फसल में किसी प्रकार की बीमारी नहीं है तो आप एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर दीजिए, आपकी पीलापन दूर हो जाएगा। वहीं अगर किसी बीमारी का अटैक हो रहा है तो फिर आपको उस बीमारी की दवा ही डालनी पड़ेगी, तभी जाकर उस पीलापन पर कंट्रोल हो पाएगा। अगर आपके थ्रिप्स हैं, फंगस है, तो आप कीटनाशक फंगिसाइड का स्प्रे कर दीजिए। वहीं अगर आपकी फसल में जड़ों में किसी प्रकार का कीड़ा या फिर फंगस लग रही है तो जड़ों के लिए कीटनाशक फंगिसाइड का उपयोग कीजिए। किसान भाइयों, इस प्रकार से आप अपनी लहसुन की फसल में पीलापन की समस्या को दूर कर सकते हैं।
अगर आपकी फसल में किसी अन्य प्रकार की समस्या है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि हम आने वाले वीडियो के माध्यम से भी उस समस्या का समाधान ज़रूर करेंगे। किसान भाइयों, वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद रहेगी आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइए, क्योंकि यहाँ पर आपको खेती बाड़ी से संबंधित सभी प्रकार की जानकारियाँ समय-समय पर देखने को मिलती रहती हैं। तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक शेयर जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।